अभिजीत, क्या आप मेरी आवाज सुन सकते हैं? ठीक है, Sudhanshu Mittal साहब के पास चलते थे। सुधांशु, क्या अब आपको लगता है कि वो समय आ गया है जब पाकिस्तान के इस कबूलनामे के बाद भारत की सरकार को इस मुद्दे को एक बार फिर जोर शोर से उठाना चाहिए?
अनुया जी, अगर आपने देखा हो पिछले कुछ सालों में हर अंतर्राष्ट्रीय पटल पर पाकिस्तान अलग थलग पड़ा है आतंकवाद को लेके। भारत ने सफलतापूर्ण ये अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के सामने स्थापित करा है कि पाकिस्तान जो है वो आतंकवाद को ना केवल बढ़ावा देता है, वो उसके अंदर खुद सम्मिलित भी है। ये नवाज शरीफ का जो बयान आया है उसने उस बात की पुष्टि कर दी है कि जब पाकिस्तान के भूतपूर्व प्रधानमंत्री भी ये कहते हैं कि पाकिस्तान में इन लोगों को पनाह दी जाती है, इन लोगों का समर्थन किया जाता है और इनको अंतर्राष्ट्रीय सीमा को पार करके आतंकवादी हमले करने की सहूलियतें दी जाती हैं। ऐसे में मैं तीन चीज़ों का ध्यान दिलवाना चाहता हूं। मैं भारत की अंतर्राष्ट्रीय जगत में जो पाकिस्तान को अलग थलग करने की सफलता है उसको आपके सामने रखना चाहता हूं। पहला, भारत ने लगातार जो अंतर्राष्ट्रीय पटल पर सबूत दिए उसमें डोनाल्ड ट्रंप यू एस जो है हमेशा पाकिस्तान का सबसे बड़ा समर्थक रहा है। डोनाल्ड ट्रंप को जनवरी चार को यह कहना पड़ा कि Pakistan is a safe haven for terrorist, और उसने जो है उनको अनुदान जो दिया जाता है उसको फ्रीज कर दिया। चाइना जो पाकिस्तान का एक रक्षक रहा है हर चीज के बारे में, यू एन में कोई रेजोल्यूशन पाकिस्तान के खिलाफ हो तो वो उसमें वीटो का इस्तेमाल करने वाला होता है। ब्रिक्स समिट के अंदर चाइना जो है लश्कर लश्कर तोयबा को और जैश ए मोहम्मद को, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस है ये पाकिस्तान में चलती हुई, इसका प्रस्ताव का समर्थन करता है। नवाज शरीफ के बयान में एक और बड़ी महत्वपूर्ण चीज है, उन्होंने कहा कि पुतिन ने भी तक ये कहा कि ये सब क्यों हो रहा है। तो स्पष्टता से अंतर्राष्ट्रीय जगत में अब पाकिस्तान जो है एक एक आतंकवादी गतिविधियों का समर्थक राष्ट्र है, रोग नेशन है, ये भारत की एक बड़ी कूटनीतिक सफलता मैं इसको मानता हूं। पाकिस्तान बार बार कहता है कि अरे हम पे आतंकी हमले हो रहे हैं, हम खुद जो है विक्टिम है आतंकवाद के, लेकिन ये बात आज अंतर्राष्ट्रीय जगत में कोई मानता।
बिल्कुल कोई नहीं मानता।
अब है नवाज शरीफ को कहते हैं the last nail in the coffin.
और सुधांशु Sudhanshu जी, जिस तरह से नवाज शरीफ के इस बयान के बाद पाकिस्तान में जो गुस्सा है, उन्हें गद्दार तक कहा जा रहा है।
The जी
अभिजीत, मैं आपका रिएक्शन लेना चाहूंगी। मेरा पहला सवाल आपसे ही था, लेकिन आपको
दिग्विजय जी ने क्या बयान दिया मुझे बताइए ना।
राशिद भाई के बयान का मैं स्वागत करता हूं कि अंतर्राष्ट्रीय पटल पे भारत को, एक सेकेंड मैं राशिद भाई बोल दूं अपनी बात, इन्होंने इनके बयान का मैं स्वागत करता हूं कि भारत को अंतर्राष्ट्रीय पटल पे और दबाव बढ़ाना चाहिए।
दिग्विजय ने क्या बयान दिया? पाकिस्तान का साथ दिया क्या? जरूर बोलिए।
मैं लेकिन राशिद भाई आपसे उम्मीद ये करता हूं, आप बड़े एक सुलझे हुए व्यक्ति हैं। दिग्विजय सिंह ने ये कहा था कि छब्बीस ग्यारह का जो आक्रमण था भारत की स्वायत्तता पे, जिसको मैं मानता हूं, वो आर एस एस का षड्यंत्र था। अब नवाज शरीफ साहब ने कह दिया कि नहीं वही वो आर एस एस का कोई लेना देना नहीं, वो तो हम लोगों ने करवाया था। तो कम से कम आप अब माफी मांगना चाहिए आपको ना इस देश से कि इस बड़े षड्यंत्र को जिसे पाकिस्तान का हाथ था और जिसको कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री खुद कह रहे हैं कि उनका हाथ था, उसके लिए जिम्मेदारी आर एस एस की ठहराने की जो आपने चेष्टा करी और जो इसको सैफरन टेरर का एक रंग देने की कोशिश करी, हिंदू आतंकवाद का रंग देने की कोशिश करी, वो गलत करी थी, वो देश के हित में नहीं थी।
हम्म
इसके आपको लगता नहीं आपको माफी मांगनी चाहिए? मेरा हमेशा मानना है कि हम लोगों की आपसी राजनीति और रंजिशें कुछ भी हों, लेकिन कुछ कुछ मामलों में हम लोगों को राजनीति से परे सोचना चाहिए।
हम्म बिल्कुल परे सोचना चाहिए।
इस तरह की चीजों में जब हम पाकिस्तान को लड़ने की जगह,
सुधांशु सुधांशु जी मेरे साथ ब्रिगेडियर हारिश,
देखिए
पाकिस्तान से लड़ने की जगह,
सुधांशु जी मेरे साथ ब्रिगेडियर हारिश नवाज साहब जुड़ गए हैं।
देखिए
डिफेंस
लोहिया
ये बताओ, दाऊद
खुद
लोहिया
इब्राहिम को तुमने शरण
खुद
जी, मैं इनको मैं
दिया है कि नहीं?
एक मिनट
ये लोग पूरे आतंकियों को जो कि भारत विरुद्ध के काम करते हैं, इनको शरण देते हैं और यहाँ आके भाषण दे रहे हैं।
कैसे करते हैं? आपने लगाई हुई है, रात को दिन रात आपकी लाइटें चल रही है, कहाँ गया लोग?
किसने किया है?
ये आप अफगानिस्तान से पूरे जहाज वो लोगों को पालते
ब्रिगेडियर साहब, मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस are active. आप बयान जरा पढ़िए, सुनिए ब्रिगेडियर साहब, जरा हिम्मत रखिए सुनने की। ये लिखा है militant organisations are active, call them non state actors, should we allow them to cross the border and kill one fifty people in Mumbai?
ये militant ये non state actors हैं, ये Pakistan में हमारे खिलाफ लड़ रहे हैं, state actors हैं।
Explain it to me, why can't we complete the trial? He said. ये है बयान। उसके आगे वो क्या कहते हैं और सुनिए।
तो पाकिस्तान जैसे आपसे
वो कहते हैं कि मुझसे why can't we complete the trial?
सुधांशु एक मिनट, सुधांशु जी एक मिनट, उन्हें बात, ठीक है, उनकी बात यहां पर सुन लेते हैं।
It's
जवाब दीजिए ब्रिगेडियर नवाज।
जो बात
देखिए बात यह कि हमें इतनी प्रॉब्लम है, नॉन स्टेट एक्टर हर जगह पर है और पाकिस्तान की फौज उनके खिलाफ लड़ रही है। इसमें से ये लोगों की ये तो हमें ये यकीन है कि ये आप लोग इंक्वायरी नहीं करने, हमने बड़ा सा को कहा कि इंक्वायरी करने में हमारी टीम को आने दें, आपने बोलना रोक दिया।
सर इंक्वायरी होने कहां दी है?
जब आप कोऑपरेट ही नहीं करते तो क्या बात करना चाहिए।
ग्यारह साल से ऊपर का समय हो गया है ब्रिगेडियर नवाज।
बड़े दुकान ब्रिगेडियर कैपिटल में
खुद आपके एक्स प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि आप तो यहां पर कार्रवाई भी पूरी नहीं होने देते हैं।
ब्रिगेडियर हारिस,
कितने सबूत और चाहिए आपको आपको भारत से?
ये आप प्राइम मिनिस्टर हैं, ये पागल हो चुके हैं, ये इनको नजर आ रही है जेल सजा रही है, इन्होंने मुल्क से गद्दारी की है, ये सॉर्ट आउट होंगे।
नहीं नहीं, और वो कहते हैं कि should we permit these people to cross the border.
आप देखेंगे इनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी इनको, इसलिए भी ये मुल्क के सीक्रेट इन्होंने जो गलत बात थी वो भी इन्होंने बताई है जाके, झूठ बोल रहे हैं बिल्कुल।
चेंज होगा।
बात ही है।
कौन झूठ? आप कह रहे हैं आपके एक्स प्राइम मिनिस्टर झूठ बोल रहे हैं?
नवाज शरीफ साहब, yes of course, this is issue,
नवाज शरीफ कहते हैं कि should the government allow them to cross border.
sir तो इतने दिनों तक ऐसे झूठे आदमी को आपने प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पर ही क्यों बैठाया?
यही तो इशू है। निकाल दिया ना, अभी अवाम ने पकड़ लिया, अभी अवाम ने पकड़ लिया इसको, आपके सामने अवाम ने पकड़ा है इसको, अदालतों ने हटा दी है, अदालत इंडिपेंडेंट
अरे उन्हीं की पार्टी अभी आपकी शासक है भाई। अरे ब्रिगेडियर साहब,
अब आप डेमोक्रेसी
है पाकिस्तान के अंदर।
वही नवाज शरीफ की पार्टी के प्राइम मिनिस्टर हैं अभी।
को अगर ये कहेंगे तो हो लिया काम।
अगर
प्राइम मिनिस्टर थे, लेकिन आप आप देखें किस तरीके से करप्शन
अपने दामन
नहीं नहीं, और
में इन्वॉल्व है, तो
छुड़ाने के लिए आप
डेमोक्रेसी में
इसीलिए अदालतों
नवाज
जिसको जनता ने
ने
शरीफ को गाली दें, उसको
चुना उसको
इनको नाअहल करके रख दी है।
झूठा बताएं, उसके
फौज ये कह के देखिए
ये हमें समझने की
पार्टी अभी भी रूल कर रही है।
कैसे क्या कर रही है, उल्लास कर रही है।
जरूरत है।
ब्रिगेडियर नवाज, ब्रिगेडियर नवाज, जिन एक्स प्राइम मिनिस्टर को जिन एक्स प्राइम मिनिस्टर को आप
इसी से ही पता चलता है नया जी कि आर्मी के लोग दो हज़ार आठ में इन्वॉल्व थे, उसको कतई इनको गवारा नहीं है
आपके
कह रहे हैं कि
कि सच सामने आए।
प्राइम मिनिस्टर इन्वॉल्व ये सिर्फ अपने आप को बचाने के लिए इन्होंने सोचा छोड़ा।
निकाल बाहर फेंका है, अभी भी उनकी ही पार्टी है आपके देश में, अभी भी उनकी ही सरकार है।
उसकी पार्टी है, लेकिन वो पार्टी इनके खिलाफ खड़ी हो गई है, वो इनको सब मुल्क मिला के कह रहे हैं उनके ला ताल्लुक कर रहे हैं, because इनको भी सजा होने वाली है। ये अपने को बचाने के लिए इन्होंने एक नया शोशा छोड़ा के लिए मुझे बड़ा जुल्म हो रहा है, मैं पाकिस्तान में तो पाक पावर में आऊंगा तो मैं इंडिया के साथ भी दोस्ती करूंगा, इंडिया की बात भी मान लूंगा, अमेरिकन बात मानूंगा।
पाकिस्तान का भूतपूर्व प्रधानमंत्री ये कहे कि हमारे देश में हमारी ही सत्ता जो है इन आतंकवादियों को सीमा पार करने की इजाजत देती है, ये
ये प्रॉब्लम है। ये
सुधांशु जी, एक बात तो साफ है, ब्रिगेडियर नवाज जो बातें यहाँ पर कह रहे हैं उससे तो एक बात पता चलती है, आतंकवाद के साथ साथ है सर आप।
आपके भूतपूर्व प्रधानमंत्री कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे, हम तो कहते ही थे। लेकिन
ब्रिगेडियर नवाज आतंकवाद का साथ दे रहे हैं।
मैं बिल्कुल साथ नहीं है। पाकिस्तान में हर एक हमने तो हमारे फौज ने, हमारी आर्मी ने, हमारे अवाम बहुत किया है।
नहीं नहीं, ये तो ये तो देखिए इनका इतिहास रहा है, इनकी इनकी फौज का ये इतिहास रहा है, चाहे कारगिल का युद्ध हो चाहे ये हो।
हमें तो इन्होंने बहुत हम तो इनके खिलाफ लड़ रहे हैं, लेकिन आप उनकी मदद करते हैं।
अच्छा, मुजफ् मुशर्रफ ने तो माना ही था, उन्होंने कहा था हमने इन सारे संगठनों को समर्थन दिया है और जब तक हम रहेंगे इनको समर्थन देंगे।
आप लोग एक्सट्रीमिस्ट इंडिया में आप अपनी बाइक गोबर लेके के अंदर, और आप कश्मीर में क्या जुल्म कर रहे हैं?
नवाज शरीफ नवाज शरीफ तो छोड़ दीजिए, जनरल मुशर्रफ ने कहा या नहीं कहा?
ठीक है Sudhanshu ji,
तब क्या कहेंगे brigadier साहब, आप मुशर्रफ के बयान को क्या कहेंगे?
General General Musharraf is a fighter, वो उन्होंने बिल्कुल गलत बात नहीं करी है कि उस वक्त हमने बड़ा नुकसान उठाया।
मुशर्रफ ने माना कि हमने हमने लॉजिस्टिक सपोर्ट दिया, उनका बयान है कि we have given logistic support to Jaish e Mohammed and.
देखिए आप लोग क्या करते हैं, आपकी रॉ क्या करती है, आप Raw Pakistan के खिलाफ कर रहे हैं, आपकी रॉ के एलिमेंट
ब्रिगेडियर नवाज आपसे, ब्रिगेडियर नवाज आप ये कह रहे हैं आपके दो एक्स प्राइम मिनिस्टर अगर कोई बात
अरे हमारे यहाँ कौन, ये तो आपका इल्जाम है, हम तो आपके जनरल का बता रहे हैं।
एडवाइजर जो है
कहते हैं तो वो गलत बात कहते हैं, वो झूठ बोलते हैं?
उन्होंने खुद दी है।
बिल्कुल झूठ नहीं बोलते हैं। देखिए आपके जो है आपके जो डिफेंस नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर पाकिस्तान में ओपनली कहते हैं कि हम दहशतगर्दी करेंगे, कर रहे हैं बलूचिस्तान में।
मतलब मुशर्रफ भी झूठे हैं क्या? अरे आपके जनरल झूठे हैं क्या, ये बताइए।
उसके बाद कुलभूषण जाधव पकड़ा गया।
अरे ब्रिगेडियर साहब, आपके जनरल झूठे हैं क्या?
आप लोग तो सबसे बड़ी स्टेट एक्टर, आपके स्टेट और टेररिज्म
आप ये बताइए, मुशर्रफ, जनरल मुशर्रफ झूठे हैं?
ब्रिगेडियर नवाज, ब्रिगेडियर नवाज आराम से सवाल सुनिए सर। अभी आपसे सवाल पूछा गया मुशर्रफ पर, जिन्होंने खुद ये माना कि हाँ यहां से हमने सप्लाई हुआ था, पाकिस्तान से सप्लाई हुआ था सामान उस धमाके के लिए, उस पूरे आतंकवाद के मिशन के लिए।
आप
दूसरी चीज, आपके ex prime minister Nawaz Sharif कहते हैं कि यहां तो ट्रायल भी पूरा नहीं होने दिया जाता है, आतंकवादी हमला पाकिस्तान से हुआ। आप ये मानते हैं कि आपके दो एक्स प्राइम मिनिस्टर्स झूठे हैं, उन्हें नहीं पता कि वो क्या बात बोलते हैं?
मैं नवाज शरीफ की क्रेडिबिलिटी को बिल्कुल डाउट करता हूँ। जनरल मशीर ने मुशर्रफ ने बात ठीक की है कि जब दोनों तरफ से आप इंटरफेरेंस करते हैं तो फिर जवाब दिया जाता है।
ठीक है,
जिस तरीके से आपकी रॉ और आपके जिस तरह आर एस एस विंग जिस तरीके से और आपके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर पाकिस्तान के ऊपर ही कहते हैं
अरे ये तो आपका इल्जाम है, हम तो मुशर्रफ के
ठीक है।
बलूचिस्तान से
बयान की बात करें
ब्रिगेडियर नवाज
दहशतगर्दी करेंगे।
ब्रिगेडियर साहब, आर एस एस
भाई।
आप बने रहिए हमारे साथ, ब्रिगेडियर नवाज आप बने रहिए मेरे साथ।
को मत लाइए बीच में, आपको कुछ पता नहीं है। आप अपने दामन में झांकिए।
इस समय उज्जवल निकम साहब है, उज्जवल निकम साहब जिन्होंने,
आर एस एस आर एस एस करके आप अपने दामन में झांक नहीं रहे।
Disputed territory, Kashmir disputed territory है।
Ah, dispute. It is the
ठीक है, तो
बाबर
यूनाइटेड नेशंस की
integral part of the
आप आप show से
बात आप करते हैं ना, United
country.
आप शो से
You are a
Nations की
उठकर चले जाइए।
disputed man.
कहते हैं ये disputed territory है।
Yes बाबर कादरी, Sudhanshu Mittal आखिर में, बाबर Qadri,
एडवोकेट होके कहना कि Kashmir is a disputed territory, शर्म आनी चाहिए।
आपने कश्मीर का संविधान पढ़ा है?
बाबर कादरी, बाबर कादरी अब आप चुप रहिए।
इनसे कहिए ये पाकिस्तान, ये कश्मीर का संविधान पढ़े, ये कश्मीर का संविधान पढ़े। कश्मीर की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कश्मीर के लोगों ने कहा कि we are an integral part of India.
वो कश्मीर का संविधान क्या है जरा मुझे बताएं, जरा मुझे बताएं
Babar Qadri चुप रहिए और
ये
कश्मीर का संविधान क्या
सुनिए,
कश्मीर के लोगों ने
बताएं।
एक
मैंने तो पढ़ा है,
कहा है,
बार सुनिए, आपके
आपने पढ़ा है?
हमने नहीं कहा।
लिए बेहतर होगा।
और जब कश्मीर के लोग ये कह रहे हैं कि वो हिंदुस्तान का हिस्सा है, तो आप कह रहे हैं कि नहीं नहीं ये डिस्प्यूटेड टेरिटरी है। अरे आपका दिमाग खराब है क्या?
कहाँ कहते हैं, कहाँ कहते हैं?
आप कश्मीर के लोगों की तौहीन करना चाहते हैं?
तो फिर सेल्फ डिटर्मिनेशन करवा देना आप।
आप कहना चाहते हैं कि कश्मीर के लोग जो है वो अनपढ़ थे?
आप आप, आप हमें हक दे देना, हम चुनेंगे क्या आप हिंदुस्तान के साथ रहते हैं, डरते क्यों हैं फिर?
आप कहना चाहते हैं कि कश्मीर के लोग ना समझते? आप कहना चाहते हैं कि
सेल्फ
बाबर कादरी,
कश्मीर के लोगों ने झूठ कहा है
डिटर्मिनेशन क्यों नहीं कराते आप?
बाबर कादरी, आप जैसे लोग कश्मीर का हिस्सा नहीं है, ये बात आपको समझनी होगी।
जब वो अपनी संवैधानिक असेंबली के अंदर वो ये कहते हैं?
आप जैसे लोग कश्मीर का हिस्सा नहीं है और कश्मीर
अगर लोग आपके साथ हैं सेल्फ डिटर्मिनेशन करवा देना।
नहीं नहीं, ये कश्मीर के लोगों ने कहा, ये कौन है भाई?
कश्मीर भारत का था, है और रहेगा, ये आपको शायद समझने की जरूरत है।
When the people of Kashmir,
और पाकिस्तान के मुद्दे पर अगर आप बहस करने आते हैं तो उस
अच्छा ख्वाब है, अच्छा ख्वाब है, ख्वाब आने में कोई
when the people of Kashmir
समझदारी से बहस कीजिए,
कोई हर्ज नहीं है।
have decided,
बेवकूफी मत कीजिए,
आप मर, मरवाते जाइए
देखिए
बेवकूफी मत कीजिए बाबर कादरी।
कश्मीरियों को भी, अपने आदमी को
देखिए ये
बहुत बहुत
भी, पाकिस्तानियों
सवाल।
शुक्रिया आप सभी खास मेहमानों
को भी मरवाते
when the
का,
जाएं इसी
जब
बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी खास मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए।
खौफ में।
एक बात तो साफ है, नवाज शरीफ के बयान ने एक बार फिर पाकिस्तान को बेनकाब कर दिया है।